हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं LT grade और आपकी जीआईसी भर्ती के बारे में। उच्च शिक्षा मंत्री जी ने जो बयान दिया उसमें बताया है कि ये जो आपकी एलटी की भर्ती होगी ये आपकी लोक सेवा आयोग के माध्यम से होगी, जैसे आपकी पहले होती थी। और इसके अलावा देखिएगा, ये नया शिक्षा सेवा चयन आयोग जो बना है यही आपकी टीजीटी पीजीटी और आपकी प्राथमिक शिक्षक भर्ती करवाएगा। और नया शिक्षा सेवा चयन आयोग बनने से एक प्राथमिक के जो शिक्षक भर्ती आनी है उसके लिए उम्मीद जग चुकी है। टीजीटी पीजीटी एग्जाम होगा, ये लगभग 3 से 4 महीने के अंदर ही आपका जो है करवा लिया जाएगा, पूरा पूरा उम्मीद है। तो यहाँ पे आप आज की जो न्यूज़ है वो देख सकते हैं। देखिएगा, उच्च शिक्षा मंत्री योगेंद्र उपाध्याय ने कहा कि आपका समय से होगी नियुक्ति, नए आयोग से ही आपकी एडेड संस्थाओं में जो है भर्ती की जाएगी। और इसके अलावा यहाँ पे आप इसमें देख सकते हैं, देखिएगा कि आपका राजकीय स्कूलों एवं डिग्री कॉलेज में जो आपका है UPPSC से आपकी जो है भर्ती की जाएगी। यानी कि आपकी जो LT grade की जो भर्ती होती है और आपकी जीआईसी की, ये होती है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से और वही इसको करवाएगा। और देखिएगा, बाकी आरओ एआरओ की जो वैकेंसी थी उस पर काफ़ी समय से आपका अर्हता विवाद चल रहा था, तो वो आपका क्लियर हो गया। यहाँ तक कि इसके पद वगैरह जो है वो भी आपके कंफर्म कर दें कितने पदों पे आपकी भर्ती आएगी और अगले 2 से 2.5 महीने के अंदर ही इसमें आपकी आरओ एआरओ की भर्ती भी आ जाएगी फाइनली। और बहुत ही जल्द आपकी LT grade शिक्षक भर्ती आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि आपका ये है कि आपका लोक सेवा आयोग ही इसको जो है भर्ती को करवाएगा। बाकी आप इसमें आगे देख सकते हैं, देखिएगा, उच्च शिक्षा मंत्री योगेंद्र उपाध्याय ने कहा कि उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के जरिए बेसिक शिक्षा परिषद के अलावा सहायता प्राप्त हाई स्कूल, माध्यमिक विद्यालय एवं महाविद्यालय में जो है आपकी शिक्षक की भर्ती होगी। फिलहाल राजकीय माध्यमिक विद्यालय एवं डिग्री कॉलेजों में जो है शिक्षक भर्ती पहले की तरह उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से ही होगी और ये बहुत ही जल्द आपको देखने को मिलेगी। बुधवार को सर्किट हाउस में उच्च शिक्षा विभाग के अफसरों के साथ समीक्षा बैठक के बाद जो है मीडिया के रूबरू उच्च शिक्षा मंत्री ने कहा कि 7 अगस्त से शुरू हो रहे आपके विधानसभा के सत्र में जो है आपके नए आयोग का अधिनियम पारित हो जाएगा, उसके बाद राज्यपाल की मंजूरी से लागू हो जाएगा। इसमें 6 शिक्षाविद और संबंधित विभागों के आपके अधिकारियों को भी रखा गया है और नए आयोग के गठन से नियमित और पारदर्शी भर्ती आपकी जो है हो सकेगी। इसमें अपनी जो तैयारी है उसमें जुट जाएगा। बाकी आपका देखिएगा टीजीटी और आपकी जो पीजीटी की ये परीक्षा है ये आपकी लगभग कब तक होगी, तो इसमें देखिएगा अभी तक जो ये रुकी हुई थी ये आपका कंफर्म नहीं हो पा रही थी कि कब जो है इसकी परीक्षा होगी। तो ये नया शिक्षा सेवा चयन आयोग जो बनना है इसकी वजह से आपकी जो है अभी तक इसकी तिथि घोषित नहीं हुई थी। बहुत ही जल्द आपकी इसकी एग्जाम की जो तिथि है वो भी आपकी घोषित हो जाएगी और लगभग 3 से 4 महीने के अंदर ही आपकी ये भर्ती करवा ली जाएगी। और बाकी आपका जैसे एग्जाम डेट घोषित होगी तो उसमें कम से कम 40 से 50 दिन का आपको समय मिलेगा। एग्जाम डेट घोषित होने के बाद कहा कि आपका बेरोजगारों को नौकरी देने का काम जो है शुरू हो गया और 1000 पदों पर भर्ती प्रक्रिया शुरू हो गई है। 5 अल्पसंख्यक कॉलेजों में शिक्षक भर्ती और कुछ एडेड कॉलेजों में गैर शैक्षणिक पदों पर भर्ती की अनुमति दी गई है। 12 निजी विद्यालयों को जो है मंजूरी दी गई इसमें। तो ये आपका जो है शिक्षा मंत्री की ओर से। और बाकी बात की जाए एलटी के अंदर आपके जो है कितने पद इसमें खाली है, एलटी और जीआईसी के लगभग आपके 10,000 पद इसमें खाली है। और बाकी 2018 में आपकी जो भर्ती आई थी एलटी ग्रेड की, उसमें भी आपकी 10,000 पदों पे आई थी इसमें। और सबसे ज़्यादा जो पद थे आपके 2018 में वो आपके कंप्यूटर के थे, लगभग 1600 से भी ज़्यादा आपका, और वहाँ पे केवल आपके जो है 36 पद ही भर पाए थे। बाकी सब्जेक्ट की बात करें, हिंदी, एसएसटी, गणित, विज्ञान और आपका इंग्लिश में जो है इस बार भी जो है आपके काफ़ी पद रहने वाले हैं। और जीआईसी के अंदर देखिएगा इसमें आपका एक प्री होता है और दूसरा आपका मेंस होता है। ये आपका मेंस जो होगा ये लिखित होगा और इस पे ही आपकी जो फाइनल मेरिट है वो तैयार की जाती है। बाकी अभी एलटी का केवल आपका जो है एक ही पेपर होता है, अभी ये कंफर्म नहीं कि आपका इसके अंदर भी जो है आपका मेंस परीक्षा हो या ना हो आपका।